Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इटालियन हॉट चॉकलेट की रेसिपी। अगर आप भी हैं चॉकलेट लवर तो आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है। इस विंटर के सीज़न में आप इस रेसिपी को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। इटालियन हॉट चॉकलेट बनाने के लिए हम एक बर्तन में एक लीटर दूध ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर फुल फैट दूध का इस्तेमाल किया है। देखिए, अभी हमने गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया है। पहले हम इसमें कुछ Ingredients ऐड करेंगे, उन्हें अच्छे से मिक्स करने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। तो यहाँ पर हमने चार टेबलस्पून कोको पाउडर लिया है। साथ ही में ऐड करेंगे दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रह जाए। हमने आपके साथ सूरत के स्पेशल cold coco की रेसिपी भी शेयर की हुई है, जिसकी रेसिपी काफ़ी हद तक इससे मिलती जुलती है। अगर आपने सूरत के स्पेशल cold coco की रेसिपी नहीं देखी तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो देखिए, हमने कॉर्नफ्लोर और कोको पाउडर को दूध में अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। साथ ही में हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर चार टेबलस्पून चीनी ली है। चीनी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, लेकिन इसे लगातार चलाते रहेंगे। अगर इसे चलाना छोड़ दिया तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो हमने इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकाया है। आप देख सकते हैं कि पहले के मुकाबले ये काफ़ी Thick हो चुका है। इस स्टेज पर हम इसमें डार्क चॉकलेट ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर 100 ग्राम डार्क चॉकलेट ली है। इसे हमने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो डार्क चॉकलेट ऐड करने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे, जब तक कि चॉकलेट इसमें पूरी तरह मेल्ट ना हो जाए। तो डार्क चॉकलेट ऐड करने के बाद हमने इसे मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए और पका लिया और चॉकलेट इसमें अच्छी तरह मेल्ट हो चुकी है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कि अच्छा खासा डार्क ब्राउन हो चुका है। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं कि हमने इसे इतना गाढ़ा रखा है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे सर्व कर लेंगे।
तो वो पीने के लिए तैयार है इटालियन हॉट चॉकलेट। आप इसे सर्व करने के बाद व्हिपिंग क्रीम से गार्निश भी कर सकते हैं। अगर आपके पास क्रीम अवेलेबल ना हो तो आप इस पर थोड़ी सी चॉकलेट ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप भी हैं चॉकलेट लवर तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि इटालियन हॉट चॉकलेट की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और इस रेसिपी को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।